आज बड़े दुख और भारी मन से मैं 8 दिसंबर 2020 की दोपार में हुई मलेट्री हेलिकॉप्टर इसमें भारत के प्रथम चीफ आप डिफेंस स्टाफ जन्रल बिपन रावत उनकी धर्म पत्ने प्यों 12 अन्य सवार थे कि दुरगटना के दुरभागे पूर्ण समाचार से भ डिफेंस सर्विसेज स्टाफ काले वेलिंग्टन के इस्टुएंट आपसर से इंटरेक्ट करने के लिए अपने एक सीडूल विजित पर थे एरफोर्स के यमाई 17 V5 हेलिकॉप्टर ने कल 11 बज कल 49 मिनट पर सुलूर एयरवेज से अपनी उडान भरी जिसे 12 बज कर 15 मिनट पर वेलिंग्टन में लैंड करना था। सुलूर एयरवेज के एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने लगभग 12 बज कर 8 मिनट पर हेलिकॉप्टर से अपना कांटेक्ट खो दिया। बाद में कुनूर के पाथ जंगल में कुछ अस्थानी लोगों ने आग लगी हुई देखी। जब वे भाग कर उस अस्थान पर पहुँचे तो उन्होंने मिलिट्री हेलिकाप्टर के आउसेस को आग की लगतों से घिरा हुआ देखा। अस्थानी प्रसासन से एक बचाओ दल उस जगह पर पहुँचा उन्होंने क्रैस साइट से सर्वाइवर्स को रिकवर करने का भी रियास किया। उस असेस से जितने भी लोगों को निकाला जा सका उन्हों सब को यथा सिग्र वेलिंग्टन के मिलिट्री हास्पिटल पहुँच आया गया। प्राप्र जानकारी के अनुसार उस हेलिकाप्टर में सवार कुल 14 लोगों में से 13 लोगों की मिर्ट्टी हो गई। जिन लोगों की दुर्भागिपून मौते हुईं उनमें चीफ आप डिफेंस स्टाफ, इनकी धर्म पत्नी स्रिमती बधुलिका रावत, उनके रक्षा सलाकार ब्रिगेडियर लख्विंदर सिंग लेड़र, स्टाफ आफसर लेटनें करनल हरजिंदर सिंग और एर फोर्स ह नो अन्य लोग सामिल हैं। आज साम तक इंडियन एर फोर्स प्लेन से दिल्ली लाया जाएगा। ग्रुप कैप्टन वरुन सिंग वेलिंग्टन के मिलिट्री हास्पिटल में लाइव सपोर्ट पर हैं और उन्हें बचाने के हर संभो प्रयास किये जा रहे हैं। एर चीफ मार्शल ट्री वी आर चौधरी को घटना अस्थल पर दुर्गटना की सूचना प्राप्त होने पर कल ही भेज़ दिया गया है। उन्होंने घटना अस्थल यो वेलिंग्टन हास्पिटल जाकर इस्थित का जाइजा लिया। इस दुर्गटना के संबंध में इंडियन एर फोर्स द्वारा एर मार्शल मानवेंदर सिंग की अध्यक्ष्टा में एक ट्राई सर्विस इन्कौईरी के आदेश दे दिये गये हैं। अध्यक्षम हो रहे हैं, मैं देश की ओर से सभी दिवंगत लोगों को प्रद्धानजलिया रिपित करता हूं और उनके परिवार जनों के परती संबेदना भी व्यक्त करता हूं।